हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ फराली खीर। तो मेरा ये वीडियो एंड तक ज़रूर देखिएगा कि फराली खीर कैसे बनाते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं। मैंने एक कटोरी मुरैया लिया है, उसको 1 घंटे पहले भिगो के रखा है और 2 चम्मच बादाम ली है, उसको भी मैंने 2 घंटे पहले भिगो के रखा है। एक तपेली में मैंने 5 कप जितना दूध लिया है, उसको आप पहले फुल फ्लेम पे ही उबाल लीजिएगा। थोड़ा गर्म हो जाए दूध, इसके बाद उसके अंदर आप एक कटोरी शक्कर ऐड करिए और उसको हिलाते ही रहिए कंटिन्यू, और अच्छे से बराबर गर्म हो जाए उसके बाद आपको जो मुरैया आपने भिगो के रखा है उसमें से आप पानी निकाल दीजिए और वो मुरैया दूध के अंदर ऐड कर दीजिएगा। और दूध को आप धीमी आंच पर उबालिए। अभी इसके अंदर आपको ड्राई फ्रूट ऐड करना है, काजू, बादाम, पिस्ता और चारोड़ी। तो आप अभी देख सकते हैं काफ़ी हमारा ये दूध गर्म भी हो चुका है और उसके अंदर जो पानी का भाग रहता है वो भी अभी जलने लगा है पूरा। तो अभी मैं इसके अंदर चारोड़ी, पिस्ता, काजू और बादाम ऐड कर रही हूँ। अभी इसको आप 5 मिनट के लिए फिर से उबालिए। अभी इसके अंदर आप आधी स्पून इलायची पाउडर ऐड करिए इसके अंदर। अभी हमारा मुरैया भी अच्छे से पक गया है।
अभी आधी चम्मच इलायची पाउडर, आधी से भी आधी चम्मच जायफल पाउडर। अगर केसर भी आपको इसके अंदर ऐड करना है तो आप केसर भी ऐड कर सकते हैं। 10 तार जितना केसर आप ऐड करिए। तो अभी हमारा ये फराली खीर रेडी है। तो ये आप फराली खीर फरारी थेपला या फरारी डंगेला या फरारी हांडवे के साथ खा सकते हैं, या फिर फरारी रोटी सब्जी के साथ भी आप ये खीर मज़े से खा सकते हैं। तो मेरी ये रेसिपी कैसी लगी आपको प्लीज़ प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और मेरी ये वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और मेरी चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। तो thank you ये वीडियो देखने के लिए।